जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Vedshira त्रिवेदी और हम लोग इस समय पढ़ रहे हैं corporate Accounting. इसमें जो हमारा Chapter चल रहा है वो है वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। इससे रिलेटेड पिछले 12 वीडियो मैं आपको दे चुका हूं, जहां पर बेसिक गुडविल से लेकर के एवरेज प्रॉफिट मेथड और super profit method बहुत डिटेल में मैंने आपको समझाया हुआ है। Super profit method से रिलेटेड इस समय मैंने कई प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स आपके साथ में साझा करी हैं, जिन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यदि आपके लिए आवश्यक है या आपके किसी साथी सहयोगी सहपाठी के लिए आवश्यक है तो उस तक इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं और हमारा पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस नोटिफिकेशन आपको बिना किसी विलंब के फटाफट तुरंत मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज लास्ट क्वेश्चन देखने वाले हैं एक practical problem super profit method की कंडीशन में। उसके बाद में हम लोग पढ़ेंगे कैपिटलाइजेशन मेथड और वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या होता है कैपिटलाइजेशन। आज एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन जिसमें पूरी कंप्लीट कैलकुलेशन करनी है हमको, वो करने वाला हूं आपके साथ। तो क्वेश्चन जो हम लोग को करना है आज आपकी स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन के अंदर इंफॉर्मेशन कुछ ऐसी है। नवल और नीलम साझेदार हैं जो लाभ हानि खाते को तीन अनुपात दो के अनुपात में बांटते हैं और 31 मार्च 2015 को उनका चिट्ठा निम्न प्रकार था। करंट लायबिलिटीज 80,000 है, कैपिटल नवल की 2 लाख और नीलम की 1,40,000 है, गुडविल 20,000 है, फिक्स्ड एसेट्स 1,40,000 है, करंट एसेट्स 2,40,000 है। एडजस्टमेंट है, उन्होंने अपने व्यापार को नितिन को बेचने का निश्चय किया है, निम्न निम्नांकित शर्तों पर सहमत हुई है। नंबर एक, चालू संपत्ति तथा चालू दायित्वों को पुस्तक मूल्य पर लिया जाएगा, मतलब करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी को बुक वैल्यू पर लिया जाएगा, लेकिन फिक्स्ड एसेट्स को 4 लाख रुपए में लिया जाएगा। बिक्री पर शुद्ध लाभ का प्रतिशत 20 है। अगर 3 वर्षों की अवधि में 6,80,000 रुपए की औसत बिक्री की आशा है। विनियोजित पूंजी पर सामान्य प्रत्याय दर 12% है। अगर 3 वर्षों के अधिलाभ पर ख्याति का मूल्यांकन किया जाता है, ख्याति के मूल्य की गणना कीजिए, गुडविल का वैल्यूएशन बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझाऊंगा कैसे इसका कैलकुलेशन किया जाएगा। तो देखिए नंबर 1 पर हमको चाहिए होता है एवरेज प्रॉफिट। ऐसा मतलब कोई कसम नहीं खाई है, आप इधर उधर भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर जब आप सुपर प्रॉफिट कैलकुलेट करने जाएं तो आपके पास ये होना चाहिए। मैं नंबर 1 कहता हूं, इसका मतलब कतई नहीं है कि पहले ही नंबर पे इसको चाहिए। तो एवरेज प्रॉफिट देखो मुझे चाहिए, लेकिन यहाँ आएगा कैसे? तो यहाँ पर हमको उसने कहा है सेल्स दी है हमको, इनटू रेट ऑफ प्रॉफिट दिया हुआ है, अलग एक कंडीशन दी थी अपॉन 100। सेल्स क्वेश्चन में हमको दी है 6,80,000 रुपए की। कितनी दी है सेल्स? 6,80,000 रुपए, और इस पर 20% का प्रॉफिट होने की उम्मीद है। तो भैया यहाँ पर आठ दूनी सोलह होता है और दो छंग बारह एक तेरह होता है, मतलब एवरेज प्रॉफिट कंपनी को कितनी उम्मीद है होने की? 1,36,000 रुपए एवरेज प्रॉफिट होने की उम्मीद लगाए बैठी है कंपनी। चलिए दूसरे नंबर पर कैलकुलेशन करते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड का। किसका? कैपिटल, यही सबसे महत्वपूर्ण होता है। कैपिटल एम्प्लॉयड समझ में आ गया, जान लो सब, सब कुछ हो गया। कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला देखो, हम बार बार लिख रहे हैं, आप भी बार बार लिखिएगा क्वेश्चन में। Okay, total of real assets. बच्चे ज्यादातर ये करते हैं, कहते हैं फॉर्मूला तो याद है, सीधे वैल्यू लिख लो, फिर क्वेश्चन एग्जाम में जब लगाने बैठते हैं तो फॉर्मूला भूल जाते हैं। ये मत करिएगा। Total of real assets minus outside liability. Real assets में जब हम लोग बात रियल एसेट्स की करेंगे तो इसके पास दो असेट्स हैं रियल, एक फिक्स्ड असेट्स है और एक करंट असेट्स है। फिक्स्ड असेट्स जिनका रिवैल्यूएशन हो गया है चार लाख रुपए में, और करंट असेट्स ये बुक वैल्यू पर ही दो लाख चालीस हजार रुपए में आएंगी, तो इनमें कोई चेंज नहीं हुआ। तो कंपनी के पास में कुल मिलाकर छह लाख चालीस हजार रुपए की रियल असेट्स है और आउटसाइड लाइबिलिटी केवल एक है जिसको क्रेडिटर कहते हैं, और वो है अस्सी हजार रुपए की। तो पांच लाख साठ हजार रुपए, चौदह से आठ जाएगा छह, हाँ ठीक है, पांच लाख साठ हजार रुपए क्वेश्चन में आपने कैलकुलेट कर लिया है कैपिटल एम्प्लॉयड। क्या rate cap, average capital employed पर तो नहीं थी क्वेश्चन में, देख लेना चाहिए, नहीं, कैपिटल एम्प्लॉयड ही क्वेश्चन में कहा गया है। तो कैपिटल एम्प्लॉयड मेरा निकल के आ गया है, कितना है, पांच लाख साठ हजार रुपए है। कितना पूंजी लगाया गया है, पांच लाख साठ हजार। नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न कितनी है क्वेश्चन में, बारह परसेंट है। मतलब कंपनी ये अनुमान करके चलती है अन्य कंपनियों की कमाई के आधार पर कि बाकी सभी कंपनियां जितना लगाती हैं पूंजी उस पर बारह परसेंट कमाती हैं। तो जब सभी कंपनियां बारह परसेंट कमाती हैं, इसका मतलब मैं भी बारह परसेंट कमा सकता हूं। ये कंपनियां सोच के चलती हैं, तो फिर इसके आधार पर उन्होंने क्या सोचा होगा कि उनको नॉर्मल कम से कम मतलब कितना प्रॉफिट होगा। तो नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला इसी आधार पर बना दीजिए जो कि बन जाएगा। होता नहीं है, मतलब होता भी है, लेकिन ये उन बच्चों के लिए होता है जो रटना चाहते हैं, और जो समझना चाहते हैं वो समझें कि ये होता नहीं है। जब कैपिटल हम मार्केट में लगाते हैं तो उस पर कुछ हमको रिटर्न मिलता है, तो जो मार्केट में कैपिटल हम लगाते हैं उसको कहते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड, मतलब कम पूंजी लगा दी, विनियोग कर दी। और जो कमाई हमको होती है उसको कहते हैं नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, मतलब हम किस दर पर, किस सामान्य दर को प्राप्त करना चाहते हैं जहां हमने ये पूंजी विनियोजित करी है, उसको कहते हैं नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, मतलब एनआरआर। तो चलो भाई सॉल्व कर लो। कैपिटल एम्प्लॉयड है मेरी पांच लाख साठ हजार रुपए, रेट है बारह परसेंट डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो दो जीरो ये गए, दो जीरो ये गए, बारह जीरो जीरो, बारह जीरो जीरो, बारह छंग बहत्तर और बारह पंचे साठ और सात सड़सठ, कितना आ गया, sixty seven thousand two hundred rupees का नॉर्मल प्रॉफिट हो गया है। अब super profit होता क्या है, super profit होता क्या है, excess of average profit over normal profit is called super profit. सामान्य लाभ के ऊपर कमाया गया औसत लाभ ही आपका अधिलाभ कहलाता है। तो अधिलाभ हमारा super profit क्या हो जाएगा, super profit मतलब तुमने सोचा था कि हमको इतना मिलेगा, लेकिन मिला कितना है भगवान के आशीर्वाद से एक लाख छत्तीस, लेकिन व्यापार में भगवान का आशीर्वाद माना नहीं जाता। कहते हैं कि कैपिटल होगी इसके पीछे, कुछ कुछ कैपिटल होगी तभी आया है ये पैसा, तो वो कैपिटल क्या है उसको गुडविल मान लेते हैं। तो super profit के आधार पर गुडविल कितनी होगी यहाँ पर, super profit क्या होगा हमारा, super profit मैंने कैलकुलेट कर लिया, पहले super profit कैलकुलेट करो। super profit बराबर एवरेज प्रॉफिट माइनस normal profit. Average profit क्या है मेरा? एक लाख छत्तीस हजार रुपए है और नॉर्मल प्रॉफिट है सड़सठ हजार दो सौ रुपए, बराबर दस से दो जाएगा तो बचेगा आठ, और यहां पर आपका बचेगा पंद्रह, पंद्रह से सात जाएगा तो ये भी बचेगा आठ, और यहाँ पे बचेगा बारह, बारह से छह जाएगा तो बचेगा छह, मतलब अड़सठ हजार आठ सौ रुपए का इसने super profit कमाया है। जब super profit आ गया है तो अब आप नंबर पांच पर निकाल दीजिए गुडविल। क्या निकाल दीजिए? गुडविल, इसी को तो निकालना था, बराबर super profit into number of purchasing year. तो गुडविल हमारी कितनी आएगी? super profit है मेरा sixty eight thousand eight hundred into number of purchasing year में भी तीन है शायद, उसने कहा था तीन वर्षों के क्रय के आधार पर। अगर तीन वर्षों के क्रय के आधार पर आप गुडविल बताइए, हाँ यही कहा था, तो मल्टीप्लाई दे दो, तीन जीरो जीरो, तीन जीरो जीरो, तीन आठ ही चौबीस, तीन आठ ही चौबीस और दो छब्बीस, तीन छंग छः तीन अट्ठारह और दो बीस, दो लाख छः हजार चार सौ रुपये वैल्यू हो गई है गुडविल की। इतनी ही वैल्यू आ रही होगी गुडविल की शायद, हाँ दो लाख छः हजार चार सौ रुपये ही वैल्यू गुडविल की आ रही है। तो देखो ये कैलकुलेशन आपने बहुत ही सरलतापूर्वक, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। सब कुछ हर एक फॉर्मूला हो गया है। एवरेज प्रॉफिट ऐसे आया है, कैपिटल एम्प्लॉयड ये होता है, नॉर्मल प्रॉफिट ऐसे, super profit ऐसे, गुडविल हो गई ऐसे, एवरेज प्रॉफिट यहाँ चूंकि कंडीशन थी इसलिए ऐसे कैलकुलेट किया है, नहीं तो एवरेज प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है total profit upon number of years. कई बार बता चुका हूं, छह क्वेश्चन मैंने super profit method में आपके साथ में सॉल्व किए हैं, जिसमें बहुत ही डिटेल से मैंने एक एक पॉइंट उठा उठा के आपको समझाया है कैसे कैलकुलेशन किया जाता है super profit का, कैसे कैलकुलेशन किया जाता है गुडविल का। और मेरे बच्चे अगर आपको एवरेज प्रॉफिट मेथड और super profit method समझ में आ गया है तो अब आपको प्रॉब्लम नाम की चीज नहीं आएगी, क्योंकि एवरेज प्रॉफिट मेथड और super profit method से अलग वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में कुछ है नहीं। अब जब मैं अपने अगले वीडियो में आपके साथ आऊंगा और बताऊंगा कैपिटलाइजेशन मेथड तो आपको समझ में आएगा, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा एनुटी मेथड तो और समझ में आएगा कि हाँ सर सही कह रहे थे, एवरेज प्रॉफिट और super profit के बाद में पूरी गुडविल समझ में आ जाती है। मैं किताब पूरी बहुत है, ये नहीं कहता कि बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, कुछ नहीं कठिन होता है, उसके कुछ की पॉइंट्स होते हैं, उनको पकड़ लो, उसके बाद हर एक चैप्टर आसान होता है और हर एक चैप्टर में ये की पॉइंट्स होते जरूर हैं। तो वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में वो की पॉइंट्स हैं एवरेज प्रॉफिट और super profit. उम्मीद है आपको समझ में भी आ गए होंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट बॉक्स में आकर के अपनी प्रतिक्रियाएं जरूर दीजिएगा, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको फटाफट मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, वहां देखेंगे कैपिटलाइजेशन मेथड बहुत ही डिटेल में समझाऊंगा आपको। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।